हेलो बच्चों, वेलकम बैक। आज हम आए हैं Moving Charges and Magnetism का लास्ट लेक्चर लेकर, जिसमें हम आज बात करने वाले हैं कि एक Galvanometer को कैसे आप एक Voltmeter में कन्वर्ट करते हैं। लास्ट टॉपिक में हमने बात करी थी कि एक Galvanometer को कैसे आप एमीटर में कन्वर्ट करते हैं, सॉरी, और आज हम बात करेंगे कि एक Galvanometer को कैसे आप एक Voltmeter में कन्वर्ट करोगे। गलती से एमीटर लिख दिया, एमीटर हम कर चुके हैं, कैसे एक Voltmeter में कन्वर्ट करेंगे। तो सबको पता होगा Galvanometer Voltmeter क्या करता है। Voltmeter जो होता है वो पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है, पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है, सबको पता है। और Voltmeter जो होता है वो सर्किट के पैरेलल में लगता है हमेशा, Voltmeter हमेशा सर्किट के पैरेलल में लगता है। एमीटर जो था, जो एमीटर था वो सर्किट के सीरीज में लगता था। मतलब जब भी आपने किसी सर्किट में एमीटर लगाना है उसको सीरीज में लगाओगे और Voltmeter को पैरेलल में लगाओगे, सही है। तो आपको अभी Galvanometer को Voltmeter में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे और करने की जरूरत क्या पड़ी, इस बात के ऊपर फोकस करेंगे हम। देखो, मैं सिंपल सी बात करता हूँ, मान लो मेरे पास एक बल्ब है, सही है, बल्ब है, तो इसके पैरेलल में Voltmeter लगेगा, सबको पता है, इस बल्ब के पैरेलल में Voltmeter लगेगा, सही है। मैं बोल देता हूं कि मेरे पास Voltmeter नहीं है, मेरे पास क्या है, Galvanometer है। मेरे पास क्या है, यहाँ पर Galvanometer है। मेरे पास कौन सा मीटर है, Galvanometer है मेरे पास, जो उसके पैरेलल में लगा रखा है, मान लो, सही है। क्या होगा अब यहाँ से, इधर से करंट आया आई जी, सही है, इधर से करंट आया आई जी, इसकी मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होगी कुछ, अरे यार कुछ मैक्सिमम करंट मान लो इसका होगा 10 मिली एम्पियर। हमने conversion of galvanometer to ammeter में पढ़ा था कि Galvanometer तो छोटा सा करंट उठा सकता है, छोटे छोटे करंट मेजर के काम करने काम आता है। तो इधर से कुछ करंट जाएगा बहुत छोटा, 10 मिली एम्पियर का मान लो, मान लो, मान लो पीछे से आया, आ, कितना आया, मान लो, मान लो 2 एम्पियर आया, मान लो 2 एम्पियर करंट आया, 10 मिली एम्पियर इधर चला गया, बचा कितना इधर, 1990 एम्पियर इधर जाएगा, मिली एम्पियर, सही है। तो इधर गया, तो मैं बोल लेता हूँ इसको आई जी, जो इसकी मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होती है, maximum deflection of, maximum deflection of galvanometer, इसको आई जी बोलते हैं, हमने पढ़ा है, सही है। तो इधर 10 गया तो इधर 1900 में गया, तो मान लो इधर कितना गया, I minus I G, I minus I G, सही है। मान लो Galvanometer की रेजिस्टेंस है, मान लो, मान लो Galvanometer की रेजिस्टेंस है 5 ओम, सही है। तो Galvanometer कितनी वोल्टेज मेजर कर पाएगा, Galvanometer कितनी वोल्टेज मेजर कर पाएगा? बिल्कुल सिंपल, कैसे निकालेंगे, V is equal to I R. तो V कितना है, हमें यही निकालना है। I आया दस मिली एम्पियर, दस मिली एम्पियर को एम्पियर में कन्वर्ट करें इंटू वोल्ट पाँच, तो पाँच इंटू दस यानी कि पचास इंटू दस तीन यानी कि यानी कि यानी कि जीरो पॉइंट जीरो पाँच वोल्ट, जीरो पॉइंट जीरो पाँच वोल्ट। कितनी कम पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर रहा है, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस तो मेजर किया बट Galvanometer ने बहुत ही छोटा पोटेंशियल डिफरेंस मेजर किया। मैं चाहता हूं कि बड़ा पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करे। अरे यार ये इसने मेजर किया इतना पोटेंशियल डिफरेंस, इतना पोटेंशियल डिफरेंस थोड़ी आ रहा होगा, पोटेंशियल डिफरेंस तो ज़्यादा होगा क्योंकि करंट दो एम्पियर आया, बट ये तो मेजर करके दिखा रहा है पॉइंट जीरो फाइव एम वोल्ट। मान लो ये मेजर करके दिखा रहा है पॉइंट जीरो फाइव वोल्ट। मतलब ये मैं क्या बात कर रहा हूँ, ये मैं सिर्फ समझा रहा हूँ कि क्यों किया, अभी डेरिवेशन की बात ही नहीं कर रहे हम। समझना जरूरी है, कंसेप्ट समझोगे तो बहुत आसान लगेगा। मुझे पता है चार लाइनों के डेरिवेशन में लिख कर चला जाऊँ कोई फायदा नहीं उसका, सही है, ठीक है। कितना छोटा किया, तो अब हम क्या करेंगे इस छोटे से वाले को, मतलब इस चीज को सही करने के लिए कि ये अच्छा पोटेंशियल डिफरेंस, ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करे तभी तो Voltmeter बनेगा। Voltmeter क्या करता है, बड़े पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है। Galvanometer छोटे पोटेंशियल बता पा रहा है, हमें चाहिए बड़ा पोटेंशियल डिफरेंस। तो मैं क्या करूंगा, तो मैं एक चीज करता हूं, पहले तो इसको रब करूंगा, सही है, पहले करूंगा इसको रब, और अगली बात है मेरी जो करने वाली वो मैं ये करूंगा, मैं क्या करता हूं इसके पोटेंशियल डिफरेंस के, सॉरी Galvanometer के पैरेलल में एक हाई रेजिस्टेंस लगा दूंगा, सीरीज में, सॉरी Galvanometer की सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगा दूंगा। क्या लगा दूंगा, high resistance, high resistance, high resistance R. Series में conversion of galvanometer into voltmeter में क्या करूंगा, Galvanometer की सीरीज में, सर्किट की सीरीज में नहीं, Galvanometer के साथ सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगा दूंगा, तो Galvanometer Voltmeter का काम करने लग जाएगा। कैसे समझो, यहां से करंट आया आई, पहले डेरिवेशन बता देता हूं फिर एग्जांपल करेंगे। यहां से करंट आया आई, यहां गया आई जी, यहां गया आई जी, तो ये जो आई जी करंट जा रहा है, देखो वोल्टेज कितनी होगी पूरे सर्किट में, आई इंटू आर होगी, सही है, आई इंटू आर होगी। मैं बोलता हूं यहां का वोल्टेज देखते हैं, यहां कितनी करंट आया, यहां आया आई जी, इस वाले सर्किट की देख रहा हूं मैं सिर्फ, क्योंकि अरे Voltmeter तो यहीं का मेजर करेगा ना, पैरेलल में लगाएंगे, सही है। तो यहाँ पर करंट है आई जी, यहाँ पर रेजिस्टेंस कितनी है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है जी ये, और इसकी रेजिस्टेंस भी तो है ना आर, टोटल रेजिस्टेंस सीरीज में लगी हुई दो रेजिस्टेंस तो ऐड कर देंगे, तो जी प्लस आर, और ये आया वी, ये आया वी। मैं यहाँ से लिख सकता हूँ V is, is equal to I G into G plus I G into R. यहाँ से मैं कितनी रेजिस्टेंस लगानी है, मुझे हाई रेजिस्टेंस कितनी लगानी है कि मैं कितनी बड़ी वैल्यू निकाल सकूं, वो रेजिस्टेंस निकाल लूंगा। यहां से मेरी आर की वैल्यू आएगी V minus I G into G by I G. देखो यहां से मैं कितनी बड़ी रेजिस्टेंस लगाना चाहता हूं उसकी वैल्यू निकाल लूंगा। जितनी हाई रेजिस्टेंस ज्यादा करता रहूंगा उतनी ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता रहूंगा। हुआ क्या, देखो मान लो वो एग्जांपल लेते हैं, यहाँ से दो एम्पियर करंट आया और इधर से दस एम्पियर इसके पास चला गया, दस मिली एम्पियर ले लेते हैं, चलो सही है। मैं बोलता हूँ पांच ओम इसकी रेजिस्टेंस है, मैंने हाई रेजिस्टेंस लगा दिया एक, मुझे ज्यादा वैल्यू चाहिए ना पोटेंशियल डिफरेंस की। मेरे पास पहले zero point zero five volt resistance और पोटेंशियल डिफरेंस दिखा रहा था, मैं तो चाहता हूँ ज्यादा मेजर करे, ज्यादा है थोड़े इतना यार। तो मैं क्या करता हूँ, हाई रेजिस्टेंस लगा दूंगा। मैं बोलता हूँ मैंने हजार ओम का एक रेजिस्टेंस लगा दिया, मैंने हजार ओम का रेजिस्टेंस निकाल दिया। अब पोटेंशियल डिफरेंस निकालने की कोशिश करो, देखो अब पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा, आई जी जो कि है दस इंटू दस रेस टू माइनस तीन एम्पियर इंटू जी, जी कितना है दस मिली एम्पियर, सॉरी जी कितना था पाँच एम्पियर, पाँच एम्पियर, अ, ओम प्लस हजार ओम, तो ये कितना हो गया एक हजार पाँच ओम। एक हजार पाँच को दस से मल्टीप्लाई करोगे, एक हजार पाँच को दस से मल्टीप्लाई करोगे तो एक हजार पाँच को दस से करेंगे तो एक और जीरो इंटू दस raise to the power minus तीन, दस रेस टू माइनस तीन में यानी हजार से डिवाइड कर दोगे, यानी हजार से डिवाइड कर दोगे तो ये आंसर आएगा दस पॉइंट जीरो पाँच वोल्ट। देखो पहले जो सर्किट सिर्फ Galvanometer लगे होने से सिर्फ zero point zero five volt measure कर पा रहा था, अब उसी सर्किट में सिर्फ एक बड़ी हाई रेजिस्टेंस लगाने से उसने दस पॉइंट जीरो पाँच वोल्ट की पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर दिया। ये क्या हुआ, हाई पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर रहा तो ये एक Voltmeter भी बन गया। समझ में आई बात? अगर मैं यहाँ पर ये, ये ना लगाता तो उसका पोटेंशियल डिफरेंस सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो फाइव वोल्ट बता पाता, अब बता रहा जीरो दस पॉइंट जीरो फाइव वोल्ट। क्यों? क्योंकि मैंने एक हाई रेजिस्टेंस सीरीज में लगा दिया। हाई रेजिस्टेंस याद रखें, Galvanometer को एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए, Galvanometer को एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए पैरेलल में लो रेजिस्टेंस लगाते थे, जिसको बोलते थे शंट।
जिसको बोलते थे शंट, लो रेजिस्टेंस को शंट बोलते हैं। और Galvanometer के सीरीज में अगर हम हाई रेजिस्टेंस लगा दें तो Galvanometer पैरेलल Voltmeter का काम करने लगता है। प्रिंसिपल समझो क्या हो रहा है, क्यों किया हमने ऐसा, सही है। फॉर्मूला तो कोई भी बता देगा, ये लिख रखा है किताब में भी पढ़ लोगे। क्यों कर रहे हैं हम ऐसा, ये समझना बहुत जरूरी है। ठीक है बच्चों, होपफुली समझ में आया होगा। तो वीडियो को जल्दी से कर दें लाइक, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक एंजॉय करें, खुश रहें, all the very best, bye bye बच्चों।